स्वागत एक बार फिर आप सभी का। आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki, यहां सीधे संसद भवन के बाहर से लाइव विजय चौक से। आइए आपको अब महाराष्ट्र का हाल बता देते हैं। पहले मैं आपको अपडेट दे दूं, eknath shinde साहब की आज की भी सारी मीटिंग्स रद्द कर दी गई हैं। वो अपने गांव चले गए थे दो दिन के लिए, वहां उनकी तबीयत खराब थी, लेकिन फिर उन्होंने वहां एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और उसमें खुद कहा अब मैं ठीक हूं, जल्दी सब कुछ तय हो जाएगा हम सारे महायुति के पार्टनर्स के बीच में। उसके बाद लगा था कि शायद आज कुछ गाड़ी आगे बढ़ेगी, लेकिन आज के लिए भी eknath shinde साहब की सारी मीटिंग्स रद्द कर दी गई हैं। अजीत पवार का अब शायद दिल्ली आने का भी कार्यक्रम जो है वो बन रहा है। तो आखिर चल क्या रहा है महायुति के अंदर? अब इतने दिन हो जाने के बाद भी एक हफ्ते से ऊपर हो गया, सरकार बनने की दिशा में नहीं बढ़ पाए हैं BJP, अजीत पवार की पार्टी और eknath shinde की पार्टी। हमारे साथ सचिन चौधरी लाइव जुड़ रहे हैं इस वक्त मुंबई से, एक अपडेट उनसे ले लें, फिर आपको क्या है इसके पीछे की कहानी वो बताएंगे। सचिन, क्या डेवलपमेंट है आज?
देखिए सौरभ, अभी श्रीकांत शिंदे ने एक ट्वीट किया है, मराठी में उन्होंने ट्वीट किया है और कहा है कि महायुति सरकार का शपथ ग्रहण समारोह और आगे जा सकता है, इस तरह की अफवाहें महाराष्ट्र में चल रही है, लेकिन वो सिर्फ अफवाह है। eknath shinde की तबीयत जो है खराब है, इसलिए वो दो दिन अपने गांव गए थे और जिसके कारण इन अफवाहों को और, और ज़्यादा बल मिला है। ले और उसमें से ये भी बातें कही गई कि मैं उप मुख्यमंत्री बनूंगा और क्वेश्चन मार्क डालकर इस तरह की खबरें दी गई, लेकिन इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। माझ्या उपमुख्यमंत्री पदाबाबत सर्व बातम्या निराधार आणि बुडबुडाच्या आहेत। तो उन्होंने साफ कह दिया है मराठी की मैं उप डिप्टी सीएम बनूंगा, इस तरह की तमाम खबरें निराधार है और उसका कोई आधार नहीं है, उसमें कोई तथ्य नहीं है। तो डीसीएम को लेकर जो श्रीकांत शिंदे का नाम चल रहा था, हम शुरू से कह रहे थे कि श्रीकांत शिंदे जो है वो इस रेस में नहीं है, उस पर उन्होंने मोहर लगा दी है, क्योंकि जब जिस दिन मुख्यमंत्री eknath shinde की प्रेस कॉन्फ्रेंस उसके घर पर हुई थी और उन्होंने कहा था कि BJP जो भी उम्मीदवार देगा जिसको मैं समर्थन करूंगा, उसी दिन मेरे श्रीकांत शिंदे से भी बात हुई तो उन्होंने मुझे कहा था कि मैं मेरी इसमें कोई रुचि नहीं है। फिर आ, उनसे जब ये मैंने पूछा कि, कि केंद्र में मंत्री बन सकते हैं क्या, तो उन्होंने कहा था कि मैं पहले भी मंत्री बन सकता था केंद्र में, लेकिन जो पार्टी के सीनियर लीडर है उनको प्राथमिकता देना चाहिए, यही मेरी तब भूमिका थी और अब भी मेरी यही भूमिका है। और उन्होंने आगे ट्वीट में भी यही बात कही है आ, कि पक्ष संगठन के लिए मैं काम करना चाहूँगा और इसी के लिए जो है आ, मैं अपनी पार्टी के लिए ही काम करूंगा, मुझे पद में कोई रुचि नहीं है, मंत्री पद की सभी जो बातें हैं वो अफवाह है। दूसरी बात को उन्होंने कहा कि मीडिया में बहुत उत्साही इस तरह की खबरें दी जाती है उस समय, लेकिन उसमें कोई तथ्य नहीं। तो एक बात साफ है कि eknath shinde की तरफ से ये बिल्कुल कहा गया है, उनके बेटे ने खुद ट्वीट किया है कि उनकी तबीयत वाकई में खराब है और परसों के दिन उनको सलाइन भी लगाई गई थी, डॉक्टरों ने आराम की सलाह दी थी, लेकिन कल दोपहर को वो वहां से निकले, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और तब भी उन्होंने ये बात ही कही कि जब उनको सवाल पूछा गया कि क्या डीसीएम के लिए आप नहीं बनना चाहते और श्रीकांत शिंदे का नाम है, तब उन्होंने कहा था कि ये सिर्फ मीडिया में चर्चा है। तो एक तरह से उन्होंने उस बात को तभी कल ही खारिज कर दिया था और आज श्रीकांत शिंदे ने ट्वीट के जरिए इस बात को पूरी तरह से नकार दिया है। अब रही बात कि eknath shinde का रोल क्या रहेगा, तो जो हमें सूत्रों से जानकारी मिल रही कि eknath shinde की वाकई में तबीयत खराब है। इसके बाद BJP के नेता आज हो सकता है कि रात को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से उनसे बात की करेंगे eknath shinde से, अगर उन्हें दिल्ली जाने की वो स्थिति में नहीं है। अजित पवार दिल्ली जाएंगे, हमें सूत्रों से पता चला है, और अजित पवार शाम को करीबन सात आठ बजे दिल्ली पहुंच भी जाएंगे। उसका कारण यह है कि जो मंत्री सरकार में आएंगे, जो सरकार में गठन होगा जिसमें नए मंत्री बनने हैं, हर पार्टी से उनकी रिपोर्ट मंगाई गई है। BJP से जो मंत्री मंगाई गए हैं बनेंगे उनकी रिपोर्ट devendra fadnavis जो है वो बता रहे हैं, अजित पवार जो है उनकी रिपोर्ट लेकर जाएंगे, ऐसी हमें जानकारी है इसके कारण। और eknath shinde की पार्टी की बात रही तो eknath shinde से वीडियो कॉन्फ्रेंस से बात हो सकती है, लेकिन इतना तय है कि 5 दिसंबर को शपथ ग्रहण समारोह होगा, 5 बजे होगा, प्रधानमंत्री आएंगे, तमाम राज्यों के BJP शासित राज्यों के मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री, साधु संत महंत और कई सारे सेलिब्रिटी डिग्निटरी जो है उसमें शामिल रहेंगे। अब रही बात BJP का नेता कब चुना जाएगा, तो जो हमें जानकारी मिल रही है कि BJP के केंद्रीय पर्यवेक्षक कल दोपहर तक या शाम तक मुंबई में आ सकते हैं और उसके बाद 4 दिसंबर को दोपहर में BJP के विधायक दल की बैठक होगी और devendra fadnavis को नेता उसमें चुना जाना लगभग तय है। और उसी शाम, देर शाम जो है तमाम महायुति के नेता राजभवन जाएंगे और वहां पर शपथ गठन के, सरकार के नए गठन के लिए अपना दावा पेश करेंगे। 230 से ज़्यादा विधायक का समर्थन उनके पास है। जाहिर सी बात है उसके अगले दिन शपथ ग्रहण होगा और राज्यपाल जो है एक तारीख बताएंगे जिसमें 3 दिन का विशेष सत्र मुंबई में लिया जाएगा, जिसमें प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति की जाएगी। प्रोटेम स्पीकर के बाद जो है स्पीकर की नियुक्ति की जाएगी, विधायकों को शपथ बहुमत पर जो पास किया जाएगा, विधायकों को शपथ दिलाया जाएगा। इस तरह का आगे का पूरा प्रोग्राम सेट है, लेकिन चूंकि देरी इसलिए हो रही कि eknath shinde की तबीयत ठीक है, ठीक नहीं है और गृह मंत्रालय को लेकर बात अभी भी अड़ी है, इस बात में सच्चाई है।
जी जी
तो गृह मंत्रालय को लेकर और कुछ पोर्टफोलियो को एक्सचेंज को लेकर बात अड़ी हुई है, जिसको लेकर बात नहीं बढ़ी है आगे, लेकिन उनको उम्मीद है कि आज शाम तक या रात तक जो है इस बात का हल निकाला जाएगा।
ठीक है सचिन, आप रहिए हमारे साथ।
सौरभ।
सचिन ने जो अपडेट दिया अभी, उन्होंने जिस बात के बारे में बताया, अब वो ट्वीट मैं भी पढ़ रहा हूं। eknath shinde के बेटे श्रीकांत शिंदे जो सांसद है, उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि मुझे आ, मैं उप मुख्यमंत्री बन सकता हूं महाराष्ट्र में। मीडिया में कुछ इस प्रकार की खबरें चली जो पूरी तरीके से निराधार हैं। मेरा कोई दूर दूर तक विचार नहीं है, आ, ना कोई संभावना है राज्य की सरकार में शामिल होने की। मैं केवल अपनी पार्टी के लिए काम करूंगा। ये भी कह रहे हैं कि मुझे अगर मंत्री बनना होता तो मैं लोकसभा चुनाव के बाद केंद्र में मंत्री बन, बन सकता था, लेकिन मैंने वो भी ठीक नहीं समझा। और इससे ज्यादा वो ये भी कह रहे हैं, कह रहे मेरे पिता की तबीयत खराब है, बस इसलिए इसमें कुछ विलंब हो रहा है। बाकी जो स्वेरिंग इन सेरेमनी की डेट है शपथ ग्रहण की 5 तारीख, आज से तीसरा दिन, उस दिन शपथ ग्रहण होगा। और devendra fadnavis अगर और कुछ ऐसा नहीं होता है जो बिल्कुल अप्रत्याशित हो तो वही मुख्यमंत्री बनेंगे। BJP के ऑब्जर्वर कल मुंबई पहुंचेंगे, परसों विधायक दल की बैठक होगी जिसमें devendra fadnavis को विधायक दल का नेता चुन लिया जाएगा। लेकिन फिर इतनी देर और ड्रामा क्यों?
eknath shinde की तबीयत खराब थी, वो अपने गांव चले गए। उनको जानने वाले कुछ लोग कहते हैं कि वो कोई बड़ा फैसला करने से पहले ही अपने गांव जाते हैं, तो उन्होंने कौन सा बड़ा फैसला करना था। वहां जाकर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं, उसमें वही बात दोहराते हैं जो वो चार दिन पहले, दो दिन पहले कह चुके हैं कि जो भी BJP का नेतृत्व तय करेगा मैं वो मानने के लिए तैयार हूं। उनका मुख्यमंत्री बनना है तो वो तय करे, मैं उन सब, मैं हर फैसले में मोदी जी के और अमित शाह जी के साथ हूं। फिर वो दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की आवश्यकता क्या थी? उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्योंकि उन्होंने एक बार फिर अपनी दावेदारी दोहराई ये कह करके दबी जबान में कि हमारी ढाई साल की सरकार का कोई सानी नहीं है, हमने जितना काम किया उसकी कोई तुलना नहीं है, मेरे नेतृत्व में सरकार चल रही थी, लोगों ने जिसको बहुत पसंद किया, खासकर लाडली बहनों ने मुझे अपना लाडला भाई मान लिया है और वो चाहते हैं कि मैं मुख्यमंत्री बनूं, ये उनकी भावना है। लेकिन फिर वही बात उन्होंने कहा कि जो चाहेगी BJP वो हम स्वीकार करेंगे। फिर पेच कहां फंसा है? मुख्यमंत्री पद त्यागने के लिए eknath shinde तैयार हो गए, उसके बाद कहा गया कि अब वो गृह मंत्री का पद चाहते हैं, गृह मंत्री के साथ वित्त विभाग भी चाहते हैं और जो पोर्टफोलियो, आ, उनकी सरकार में devendra fadnavis के पास थे वो भी उनको चाहिए। BJP इसके लिए तैयार बिल्कुल नहीं है, खासकर गृह मंत्रालय किसी भी आ, आ, कॉस्ट पर वो देने के लिए इच्छुक नहीं है eknath shinde को। लेकिन eknath shinde को लगता है कि अगर उन्होंने ये त्याग किया है मुख्यमंत्री पद को लेकर तो BJP को भी अब कुछ तो छोड़ना चाहिए, जिद छोड़नी चाहिए। लेकिन BJP का साफ-साफ मानना यह है कि उस वो अगर चाहे आज तो अपने दम पर भी सरकार बनाने के बहुत करीब है। ऐसे में कोई भी अलायंस पार्टनर BJP को मजबूर नहीं कर सकता अपनी शर्तें मानने के लिए। तो eknath shinde दबाव बनाना चाह रहे हैं, क्या उद्धव ठाकरे की हद तक नहीं तो कुछ दूरी तक तो उनकी तर्ज पर चलना चाहते हैं कि BJP को यह दिखाया जाए कि जो आप चाह लेंगे हमसे ऐसे यूं ही नहीं मनवा लेंगे, या फिर केवल और केवल एक आउटसाइड चांस लेने के लिए कि भाई एक बार फिर जरा प्रेशर बना करके देखें BJP के ऊपर, शायद अगर दस नहीं तो पांच मान ली जाए हमारी बात। क्या है आखिर इस सारे जो एक हफ्ते से चले सियासी प्रदर्शन के पीछे की वजह? हर्षवर्धन जी।
देखिए, मुझे लगता है कि कई बार हम कुछ ऐसा कर जाते हैं जो लगता है कि शायद हमें कुछ मिल जाएगा और मन में हमारे पता होता है कि नहीं, होना वही है जिसके लिए हम कह रहे हैं वो नहीं होगा। eknath shinde को भी ये बहुत अच्छे से पता था और ये कोई मतलब छिपी हुई बात तो है नहीं कि उद्धव ठाकरे आज भी भारतीय जनता पार्टी के साथ होते अगर उन्होंने मुख्यमंत्री पद की जिद नहीं संभाली होती, एकदम जिसको कहें ना कि उन्होंने कहा कि ना ना हम तो मुख्यमंत्री बनेंगे ही बनेंगे, वो उस वक्त क्या बयानबाजी। यहाँ एक पक्ष नहीं है, यहाँ कोई संजय राउत की तरह बयान नहीं दे रहा है, यहाँ उद्धव ठाकरे ये नहीं कह रहे हैं कि अमित, अमित शाह ने मेरे कान में फूंक दिया था कि मुख्यमंत्री तुम ही बनोगे, कोई उस कमरे में सिर्फ दो लोग थे और तीसरे का पता नहीं था, इस तरह की बातें नहीं हो रही। वहां यह भी नहीं है कि कोई ये कहे कि नहीं नहीं मेरे नाम पर आए। eknath shinde ने एक बार भी नहीं कहा है कि ये जनादेश मेरे नाम पर आए। वो एक बात जरूर बोलते हैं और इतना तो अधिकार होता है वो कहते हैं कि लाडकी बहनों का लाडका भाई हूं मैं, तो इतना तो कहना ही चाहिए। और मैं ये मानता हूं eknath shinde एक बहुत शानदार नेता के तौर पर उभरे हैं, उन्होंने जो काम किया है वो बहुत असाधारण कार्य है, अपने कार्यकर्ताओं को एक नैतिक तौर पर थोड़ा मजबूती रखने के लिए। लेकिन मेरा ये मानना है कि शायद वो थोड़ा आगे बढ़ गए, जो वो दारे गांव चले गए, जो वो नाराजगी दिखाने लगे, जो वहां तीनों दलों की बैठक होने वाली थी दिल्ली से लौटने के बाद वो टली, इससे संदेश अच्छा नहीं गया है। अंत में उनको आना ही है। और मेरा तो ये मानना है सब के बाद उप मुख्यमंत्री eknath shinde ही होंगे devendra fadnavis के साथ, वही त्रिमूर्ति महाराष्ट्र चलाएगी और महाराष्ट्र के लिए, भाजपा के लिए और इवन शिवसेना के लिए भी वही उचित होगा।
अब देखिए इस बीच में हुआ क्या, जो दो दिन उनकी नाराजगी की खबरें चली जब वो अपने गांव चले गए तो पीछे से बहुत सारे लोगों ने यह कहना शुरू कर दिया, कांग्रेस और उद्धव ठाकरे कैंप के लोगों ने खास तौर पर, कि यह अच्छा मौका है, अब सीधे सीधे मुख्यमंत्री eknath shinde को बनाने का प्रपोजल ढाई साल का उनको, ढाई साल का अजीत पवार को, महाविकास अघाड़ी को दे देना चाहिए कि ठीक है तुम मुख्यमंत्री बन जाओ, BJP की सरकार लेकिन किसी कीमत पर ना बनने दें, हम लोग समर्थन दे देंगे। यानी कि जो अड़तालीस उनचास विधायक जीत करके आए हैं महाविकास अघाड़ी के, वो उनके पीछे खड़े कर दो। अजीत पवार का और eknath shinde के विधायकों का आप आंकड़ा जोड़ेंगे तो वो एक सौ चवालीस बहुमत के पास पहुंच जाता है, हम सरकार बना लेते हैं। BJP नई मेजोरिटी के पास ही तो पहुंची है, मेजोरिटी में आई तो नहीं है। आ, इस किस्म के विचार भी चलने लग गए। कहीं ऐसा तो नहीं है कि इसके बारे में भी eknath shinde ने सोचना जो है वो शुरू किया हो कहीं, क्योंकि मुख्यमंत्री महाराष्ट्र का बनना इससे बड़ा रिवॉर्ड उनके वहां के नेताओं के लिए तो और कुछ हो नहीं सकता। तो इस बीच में यहां भी चर्चाएं चली कि devendra fadnavis के अलावा और भी नाम है BJP में, उनके बारे में भी प्रयास चल रहा है। कुछ नाम लोगों ने कहा कि eknath shinde ने भी बढ़ाए हैं। क्या सच्चाई थी इन खबरों में समीर जी?
देखिए, eknath shinde जब अपने गांव चले गए थे, सातारा की तबीयत ठीक नहीं है, और उसके बाद वो जब मुंबई लौट कर आते हैं तो उनके पास सिर्फ devendra fadnavis और अजित पवार से मिलने का समय नहीं है, बाकी सारे काम वो ठाणे में बैठकर कर रहे हैं। उन्होंने एक दैनिक इंग्लिश पेपर को इंटरव्यू दिया है कल, और उसमें उन्होंने ये कहा है कि महाराष्ट्र की जनता मुझे मुख्यमंत्री देखना चाहती है और ये जो मैंडेट मिला है ये मेरे चेहरे पर मिला है।
हम्म,
ये उन्होंने इंग्लिश पेपर में कहा है और आज वो पब्लिश भी हुआ है। तो ये संदेश, और कल ये इंटरव्यू उन्होंने ऑर्गेनाइज किया अपने लिए, तो ये संदेश देना, हाँ जो किया है, और ये उन्होंने कल ऑर्गेनाइज किया था, और वह संदेश देना चाहते हैं कि ये जो मैंडेट मिला है ये मेरे कारण भारतीय जनता पार्टी को मिला है।
अच्छा, इंडियन एक्सप्रेस का इंटरव्यू शायद जी।
भारतीय जनता पार्टी ये मान कर न चले कि उसके कारण eknath shinde को ये सत्तावन सीटें मिली है। तो मुझे लग रहा है कि eknath shinde कहीं भारतीय जनता पार्टी के बार बार बताना चाहते हैं कि ये जो प्रचंड बहुमत आया है इसमें मेरे भी भूमिका है, तो आप अपना मुख्यमंत्री जरूर बना सकते हो क्योंकि आपके पास एक सौ बत्तीस विधायक है, इसमें कोई दो राय नहीं, आप मुख्यमंत्री बनाइए, लेकिन मुझे पूरी तरीके से इस महायुति में नजरअंदाज करके मत चलिए। मैं जिस शर्तें मैंने दी है आपको वो शर्तें माननी पड़ेगी, तो मैं सरकार में शामिल होऊंगा या डेप्यूटी मुख्यमंत्री बनूंगा या मैं विचार करूंगा मुझे क्या करना है। आप मुझे फाइनल बता दीजिए कि जो मैंने प्रस्ताव दिया था उसके ऊपर आपका क्या निर्णय।
तो प्रस्ताव क्या है? होम मिनिस्ट्री मुझे चाहिए, अर्बन डेवलपमेंट तो मुझे चाहिए ही चाहिए, रेवेन्यू भी चाहिए मुझे, फाइनेंस भी चाहिए।
देखिए उनके देखिए eknath shinde ने जब अमित शाह के साथ परसों बैठक हुई थी, जब उन्होंने कहा कि आधा घंटे पहले मैं अमित शाह के साथ बैठना चाहता हूं, अजित पवार और devendra fadnavis के पहले जब उनकी जब बैठक हुई थी दिल्ली में अमित शाह के साथ, तो उन्होंने तेरह मांगे अमित शाह के सामने रखी थी टोटल, जो संगठन से भी जुड़ी हुई थी, जो सरकार से भी जुड़ी हुई थी और जो आने वाले बीएमसी और पांच साल के रूपरेखा को दी।
अच्छा,
उन्होंने पूरे पांच साल का खाका अमित शाह के सामने रखा था कि ये पांच साल महायुति इस तरीके से काम करेगी, आने वाले चुनाव में ऐसा लड़ेंगे, सरकार में मुझे इतनी हिस्सेदारी चाहिए, विभाग इस तरीके चाहिए और मेरी भले ही मैं उप मुख्यमंत्री रहूंगा, एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई जाए महायुति की जो सरकार मिले और उसका प्रमुख मुझे बनाया जाए।
अच्छा,
मुझे लग रहा है कि उन्होंने जो बातें कही थी उसमें अमित शाह ने कहा कि भाई चार से पांच तो ठीक है, लेकिन बाकी चीजें हमारी स्वीकार करना संभव नहीं है। और मुझे लग रहा है कि उसमें से जो दो बड़ी बातें हैं जिस पर वो अड़े हुए हैं, उनका यह कहना है कि गृह मंत्रालय मुझे आप किसी भी स्थिति में दीजिए, क्योंकि devendra fadnavis जब उप मुख्यमंत्री थे उनके पास गृह मंत्रालय रहा और ये eknath shinde का कहना है कि गृह मंत्रालय मेरे पास कभी नहीं रहा।
जी,
जब वो शिवसेना के मुख्यमंत्री जब उद्धव ठाकरे थे तब भी वो एनसीपी के पास चला गया था गृह मंत्रालय, तब भी शिवसेना के पास नहीं था, तो वो गृह मंत्रालय अपने पास चाहते हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि वित्त मंत्रालय भी मुझे दिया जाए, अगर वित्त मंत्रालय आप नहीं देते हो तो फिर मुझे आप एग्रीकल्चर दीजिए, अर्बन डेवलपमेंट दीजिए, एमएसआरडीसी दीजिए मुझे और मुझे हाउसिंग दीजिए। उसके बदले उन्होंने चार डिमांड भारतीय जनता पार्टी से की है, जिसे भारतीय जनता पार्टी स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। कल शाम को साढ़े सात बजे वर्षा पे eknath shinde, devendra fadnavis, अजित पवार की एक बैठक होने वाली थी। devendra fadnavis और अजित पवार पहुंच जाते हैं वर्षा पे सात बजे बैठक करने। साढ़े सात बजे तक मुख्यमंत्री नहीं आते और साढ़े सात बजे उनका संदेश आता है कार्यवाहक मुख्यमंत्री का कि मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं है, मैं नहीं आ पाऊंगा। तो वो कल बैठक हो नहीं पाई जो जिस इश्यू पर उनको चर्चा होनी थी। तो मुझे लग रहा है कि अमित शाह चाहते हैं कि मुझे पहले दिल्ली हाईकमान से संदेश मिले कि मेरी मांगे मंजूर हुई है कि नहीं, उसके बाद मैं अपने आगे के पत्ते खोलूंगा।
जी। और वो मांगे मानने के लिए BJP तैयार बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं, पार्टी, पार्टी ने स्पष्ट कर दिया कि पांच तारीख को पांच बजे शपथ ग्रहण होने वाला है। eknath shinde के पास मुझे लगता है कल तक का समय है, तीन तारीख तक का, वो निर्णय ले।
तो मतलब अब अब जो भी पेज फंसे हैं वो सब मिनिस्ट्री वगैरह और बाकी शर्तों को लेकर के, इसमें devendra fadnavis का नाम कहीं अड़चन नहीं है।
नहीं, devendra fadnavis के नाम पर कहीं अड़चन नहीं है।
ओके
devendra fadnavis मुख्यमंत्री बनेंगे। चार तारीख को भारतीय जनता पार्टी विधायक दल की बैठक होगी और उसके बाद मुख्यमंत्री घोषित होगा।
जी। अब ये जो अभी श्रीकांत शिंदे ने ट्वीट किया, eknath shinde के बेटे ने, इसको भी आप यूं ही मत लीजिए। वो मजबूर क्यों हुए ये कहने के लिए कि मैं उप मुख्यमंत्री बनने नहीं जा रहा हूं, क्योंकि ये चर्चाएं बड़ी जोर शोर से चल रही थी और बताया जाता है कि eknath shinde के खुद के विधायक इस बात से बहुत नाराज होने लगे थे, वो असहज थे कि वहां भी तो हमारे साथ प्रॉब्लम यही थी कि वहां पर उद्धव ठाकरे पार्टी के मुखिया थे, लेकिन हमको ऑर्डर लेने पड़ते थे आदित्य ठाकरे से। अब ये परिस्थिति आप हमारे यहाँ अपने बेटे को लेकर के बनाना चाहते हैं तो हमें ये बिल्कुल स्वीकार नहीं होगा, इसलिए शायद उनको ये बात क्लैरिफाई करनी पड़ी है। इसका मतलब वो नहीं बनेंगे, मतलब मतलब शिंदे साहब ही बनेंगे या कोई और नाम अगर वो प्रस्तावित करना चाहें, यहां भी एक किस्म से उनको नीचे झुकना पड़ा।
देखिए, तेईस तारीख को रिजल्ट आए थे, आज दो तारीख हो गई है, नौ दिन हो गए, अढ़ाई कोस भी नहीं चले यदि कहावत के हिसाब से देखें तो महायुति।
इस पूरे गठबंधन में सरकार बनाने में वो अढ़ाई कोस भी आगे नहीं चले।
ठीक बात है।
और मुझे नहीं लग रहा पहले दिन से आज तक में कोई बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। लेकिन राजनीति को मैं हमेशा इस बात का जिक्र करता हूं कि ब्लैक एंड व्हाइट तरीके से नहीं देखना चाहिए। जो eknath shinde साहब कह रहे हैं, जो भारतीय जनता पार्टी कह रही है, जो अमित शाह कह रहे हैं, वो सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट जैसा हम लोग ले रहे हैं। पॉलिटिक्स ऐसे चलती ही नहीं है ब्लैक एंड व्हाइट में। शिंदे साहब ने तेरह मांगे दे दी, अब उनको नहीं माना जाएगा तो वो नहीं होंगे, ऐसा नहीं है। अमित शाह जी ने कह दिया कि नहीं हम इस इस पर मानेंगे नहीं, वो भी ऐसा नहीं है। बहुत दुनिया के प्रसिद्ध उपन्यासों में से एक है जो विवादास्पद भी रहा, फिफ्टी शेड्स ऑफ ग्रे।
जी।
मैं समझता हूँ पॉलिटिक्स में तो हंड्रेड शेड्स ऑफ ग्रे है, तो हर ग्रे शेड्स को देखना समझना बड़ा बारीक काम है। और eknath shinde ने ये प्रूव कर दिया कि भारतीय जनता पार्टी को उन्हें टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए, वो बड़े हार्ड नट है।
हम्म।
eknath shinde को ये समझ, हाँ उससे ज्यादा, और eknath shinde को ये समझ में आ गया है कि भाई भारतीय जनता पार्टी का ही मुख्यमंत्री बनेगा, तो आप उसके अलावा वो क्या-क्या हासिल कर सकते हैं उसमें से जो बचा हुआ था।
जितना सोचा था उससे ज्यादा। तो ये तो क्लियर है ना, मतलब यहां तो
मोटे तौर पर अब ये क्लियर हो गया कि वो चीफ मिनिस्टर BJP का होगा।
चीफ मिनिस्टर तो BJP का ही होगा।
और BJP में बहुत सारे लोग थे जो eknath shinde के साथ मिलके, eknath shinde BJP के साथ मिलके देवना,
तबीयत क्यों नहीं ठीक हो रही है सर उनकी?
तबीयत तो किसकी खराब कर रहे हैं अभी तो ये भी सवाल है। आप ये भी आप बिल्कुल ब्लैक एंड व्हाइट में कह रहे हैं कि eknath shinde की तबीयत खराब है, एक्चुअली वो वहां बैठ के किसकी तबीयत खराब कर रहे हैं ये भी देखिए,
हम्म। गांव चले जाते हैं, फिर वहां दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई उन्होंने।
ठीक है ना। गांव चले जाते हैं तो वो तबीयत, तबीयत जब ठीक होगी, जब ये सब कुछ ठीक हो जाएगा तो।
नहीं, लेकिन हम लोग तो हिंदू धर्म को मानने वाले हैं। मन चित्त वात पित्त सब जुड़ा हुआ है, तो मन खराब होगा तो चित्त खराब होगा, फिर और चीजें होती हैं, फिर नाना प्रकार की व्याधियां घेरती हैं।
हम्म।
तो शिंदे जी का मन तो खराब है ना भाई, वो तो मन से खुद को मुख्यमंत्री माने बैठे थे कि एक नाथ हैं। लेकिन मुझे लगता है एक चीज जो बहुत अच्छे से eknath shinde को भी पता है, अगर नहीं पता है तो फिर तो मैं ये कहूंगा कि शायद वो कुर्सी मिलने से कुछ भ्रम में आ गए, वरना तो बड़े जमीनी नेता हैं। उनको पता था कि कब उद्धव ठाकरे से विधायक लेके भागना है, कब वहां से सूरत भारतीय जनता पार्टी के साय में जाना है, कब वहां से गुवाहाटी भारतीय जनता पार्टी के संरक्षण में जाना है, कब हिमंत बिस्वा सरमा आएंगे उनकी बात सुन के विधायकों की परेड करानी है, कब वीडियो जारी करना है और कब बताना है कि महाशक्ति हमारे पीछे। मुझे नहीं लगता कि eknath shinde को कोई भ्रम है। हाँ, चूंकि बहुत ढेर सारे लोग हैं, maharashtra politics थोड़ी अलग है, शरद पवार ने भी अपनी कोशिश की, इसीलिए जितेंद्र आव्हाड को पर्सनल काम से भेज दिया। तो कोशिशें सब तरफ से चल रही हैं, लेकिन मेरा एक कतई मतलब मुझे कतई नहीं लगता कि कोई भी कहीं से भी devendra fadnavis के अलावा किसी के मुख्यमंत्री बनने की गुंजाइश है, क्योंकि जो लोग ये कर रहे हैं वो जानते हैं कि फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर devendra fadnavis इससे भी ज्यादा अगर उनके लिहाज से कहें तो शायद उनके लिए मुश्किल खड़ी कर देंगे और उप मुख्यमंत्री eknath shinde ही बनेंगे।
जी
अगर कोई बहुत बड़ा कुछ चमत्कार हो जाए बात अलग है, वरना eknath shinde ही बनेंगे।
ठीक है।